You said never let me go. You said.
सभी को नमस्कार। होप सब लोग आप अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में हम फ्राइडे के लिए मार्केट का क्या व्यू बन सकता है, मार्केट में कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, मार्केट को पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे और डे टाइम फ्रेम पे हम देखने की कोशिश करेंगे कि मार्केट में क्या व्यू बना हुआ है। कल के मार्केट में वो हमारे लिए बहुत बढ़िया काम करेगा। दूसरी बात, आज जो हमने trading अपॉर्चुनिटी फाइंड की थी वो लगभग यहाँ पे फाइंड की थी सैंतालीस हज़ार नौ सौ पचास के आसपास। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ तो ये सैंतालीस हज़ार नौ सौ पचास का जो एरिया है वहाँ पे लगभग हमने एक trading अपॉर्चुनिटी वहाँ पे प्लान की थी और बढ़िया सा मोमेंटम भी हमें ऊपर की साइड में देखने को मिला, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो। तो अगर आप चाहते हैं कि इसका लाइव वीडियो आपको मिले तो चैनल पर पड़ा हुआ है, वो जाके देख लेना। मैंने वहाँ पे कमिटमेंट किया था, हंड्रेड परसेंट आपको बोला था कि मार्केट हमारे लेवल पे टारगेट देगा, मतलब देगा। लगभग थर्टी एट या फोर्टी मिनट की वहाँ पे वो लाइव रिकॉर्डिंग है, आप जाइए देखिए मैंने आपको वहाँ पे क्या बोला है। लेकिन वो थर्टी एट मिनट का जो वीडियो है वो वीडियो वहाँ पे पूरा देखिए, क्योंकि स्किप करके देखेंगे तो लॉजिकली, साइकोलॉजिकली और टेक्निकली कैसे काम करना है आप वहाँ पे सीख नहीं पाओगे। तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, पेशेंस के साथ वो वीडियो देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि वहाँ पे क्या एक्यूरेसी है अपने analysis की। ठीक है गाइस, तो अब हम कल के लिए लेवल को डिस्कस कर रहे थे कि कल के लिए मेरे लिए कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे समझाऊंगा कि मार्केट का क्या सिनेरियो बन सकता है। डे टाइम फ्रेम पे भी बता दूंगा कि मार्केट के क्या, मार्केट में क्या सिनेरियो हमारे लिए कल के लिए बन सकता है। और ध्यान में रखना, कल फ्राइडे है, फ्राइडे हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बॉस, कल के लेवल को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा और एक बात बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो हमारी थर्टी थ्री ई एम ए की जो स्ट्रैटेजी है, क्या वो स्ट्रैटेजी ने आज के लाइव मार्केट में काम किया? तो यस सर, ऑब्वियसली किया। अगर देख, देखो मैं आपको यार बोल रहा हूँ, अगर आपने वो थर्टी थ्री ई एम ए वाला फार्मूला या थर्टी थ्री ई एम ए वाली स्ट्रैटेजी का वीडियो अगर आप नहीं देखा है हमारे चैनल पे, तो आप चैनल पे आकर अगर आप हमारे सब्सक्राइबर हो तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो। मैं बहुत बार वो आपको बोल रहा हूँ, क्योंकि वैसा स्ट्रैटेजिकल वीडियो मिलना आपके लिए बहुत मुश्किल है। यूट्यूब पे आप मुझे बता दीजिए कि वो स्ट्रैटेजी वाला वीडियो आपको वहाँ पे कहीं पर भी मिला होगा। आपको थ्री थर्टी का फार्मूला मिल जाएगा, आपको समथिंग समथिंग इंडिकेटर का फार्मूला मिल जाएगा, लेकिन मैंने जो स्ट्रैटेजी मेरे एक्सपीरियंस से बनाई है, मेरे अनुभव से मैंने वहाँ पे बनाई है, तो वो एक गजब का फार्मूला है, आप जाके देख लेना। तो क्या आज के लाइव मार्केट में यहाँ पे काम किया? यस सर, ऑब्वियसली किया। हमारा थर्टी थ्री एम ए का फार्मूला क्या है कि अगर थर्टी थ्री के ई एम ए के ऊपर, ये हमारा थर्टी थ्री का ई एम ए है, ठीक है, अगर इस थर्टी थ्री के ई एम ए के ऊपर मार्केट ट्रेड करता है तो मार्केट में हमें अपसाइड का सोचना है। अगर थर्टी थ्री के ई एम ए के नीचे मार्केट ट्रेड करता है तो हमें नीचे की साइड का सोचना है। और दूसरी बात, अगर वो ऊपर की साइड में ट्रेड कर रहा है मार्केट और E M A thirty three के ई एम ए से दूर अगर कैंडल ट्रेड कर रही है तो और भी फियरलेस होकर मैं वहाँ पे थोड़ा सा सोच सकता हूँ कि यस, अभी जो ट्रेंड मार्केट में है अपसाइड का वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट ने या कैंडल्स ने कैसे ई एम ए से दूर ट्रेड किया और यहाँ पे एक बढ़िया सा अपसाइड का मोमेंटम मुझे देखने को मिला। पूरी तरह से देख लीजिए, जब तक मार्केट 33 के ई एम ए के ऊपर था तब तक हमारा ट्रेंड जो था वो पूरा अपसाइड का वहाँ पे था पूरी तरह से। ये 33 का ई एम ए का फॉर्मूला है, 33 की ई एम ए की स्ट्रैटेजी मेरी खुद की मैंने जो यहाँ पे बनाई है, है ना, नहीं तो आपको 33 का ई एम ए कोई भी नहीं बताएगा, ठीक है। तो यही सारी बातें मैंने आपको वहाँ पे बताई है, तो वो थोड़ा सा आप जाके देख लेना वहाँ पे, वो आपके लिए बहुत लाइफ चेंजिंग काम करने वाली है। तो इसको अभी मिटा देते हैं और बढ़ते हैं हमारे लेवल पे। नेक्स्ट डे के लिए हमारे क्या लेवल्स हैं, क्या नहीं, क्या इंपॉर्टेंस है, कौन सा level as a resistance as a support काम करेगा, ये भी मैं आपको वहाँ पे बताऊंगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट। तो गाइस कल के लिए फ्राइडे के लिए तीन लेवल्स मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। तीन लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए निकाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। कल के मार्केट में आपको ये बहुत ज़्यादा सहायता प्रदान करेंगे। कल के मार्केट में एज अ सपोर्ट काम करना है, एज अ रेजिस्टेंस काम करना है, डिपेंड करेगा कि कल के मार्केट की ओपनिंग हमें क्या मिलेगी। देखिए मैक्सिमम जो ज़्यादा चांसेस है कल के मार्केट में ओपनिंग के, तो मार्केट गैप अप ओपनिंग दे सकता है कल, मतलब ज़्यादा 85% चांस है कि कल मार्केट गैप अप ओपनिंग मुझे दे दे। लेकिन अभी देखेंगे कल की कल मार्केट कैसे ओपन होता है, फ्लैट नोट ओपन होता है, गैप अप होता है, है ना। ज़्यादातर चांसेस गैप अप ओपन होने के ही दिख रहे हैं। तो अब डिपेंड करेगा कि हमारा मार्केट कल क्या ओपन होगा, उसके आधार पर हम डिसाइड करेंगे कि जो आज के हमारे लेवल्स हमने यहाँ पे डिस्कस करने हैं वो एज अ सपोर्ट काम करेंगे या एज अ रेजिस्टेंस काम करेंगे। तीन लेवल्स हैं, तीन लेवल्स को आपको ध्यान में रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। पहला लेवल जो आपको ध्यान में रखना है वो है हमारा 48,300 का लेवल, या एक्यूरेट अगर आपको लेना है तो 48,280 का लेवल वो है। मोटे मोटा आप उसको 48,300 का लेवल मान के चल सकते हैं। उसके बाद जो मेरे लिए दूसरा इंपॉर्टेंट लेवल है वो है सर 48,050 का लेवल, जहाँ पे आज हमने trading अपॉर्चुनिटी फाइंड की थी। और तीसरा जो लेवल है वो है 47,750 का लेवल, थर्ड वाला जो बॉटम में आपको दिख रहा है। एक बात और बता दूं कि 47,750 के लेवल के तुलना में 48,050 का लेवल और 48,280 का लेवल या 48,300 का जो लेवल है, मतलब ये वाले जो दो लेवल है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए कल के मार्केट में। कल के मार्केट में आपको इन दो लेवल को फोकस करना है। कल मार्केट की ओपनिंग क्या होती है इसके आधार पर आप डिसाइड कर लीजिए कि कौन सा लेवल्स आपके लिए एज अ सपोर्ट काम करेगा और एज अ रेजिस्टेंस काम करेगा। अगर मैं आपको बता रहा हूँ, अगर कल मार्केट 48,300 के ऊपर ओपन होता है, मतलब यहाँ कहीं पे मैं आपको बता देता हूँ, अगर मार्केट कहीं पर भी यहाँ पर ऊपर ऊपर ओपन होता है यहाँ पर कहीं पर, है ना, तो मार्केट का जो ट्रेंड है वो कंटिन्यू रहने की प्रोबेबिलिटी जो है वो बहुत ज़्यादा है, है ना। मतलब मार्केट जो है वो वहाँ पे अपना अप ट्रेंड जो है वहाँ पे कंटिन्यू कर सकता है, ठीक है। अगर अड़तालीस हज़ार तीन सौ के ऊपर अगर मार्केट ओपन होता है तो क्यों, थोड़ी सी लॉजिक समझिए, थोड़ी सी साइकोलॉजी को समझिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मार्केट का डे हाई है। जब मार्केट डे हाई के ऊपर ओपन होता है तो मार्केट कोशिश करता है कि वो डे हाई के ऊपर ऊपर ही थोड़ा सा ट्रेड करता है एक या डेढ़ घंटे के लिए। बाद में हो सकता है थोड़ा सा रिट्रेसमेंट के लिए मार्केट नीचे आए, लेकिन आपको ध्यान में रखना है कल अगर इस लेवल के ऊपर मार्केट ओपन होता है तो मुझे नीचे की साइड का बिल्कुल भी नहीं सोचना है, ठीक है। एकदम से एग्रेसिव सेलिंग मैं वहाँ पे नहीं करूँगा, मैं ध्यान दूंगा मेरा प्राइस एक्शन, कैंडलस्टिक पैटर्न क्या बनता है, चार्ट पैटर्न कोई प्राइस एक्शन वहाँ पे बनता है, उसके हिसाब से मैं वहाँ पे ट्रेड अपॉर्चुनिटी फाइंड करने की कोशिश करूँगा। लेकिन लेवल इंपॉर्टेंट है अड़तालीस हज़ार दो सौ अस्सी का लेवल। उसके बाद जो दूसरा लेवल है अड़तालीस हज़ार पचास का लेवल, ये भी आपके लिए कल मार्केट गैप अप ओपन होने की सिचुएशन में एज अ सपोर्ट काम करेगा। मतलब ये दोनों लेवल एज अ सपोर्ट काम करेंगे अगर मार्केट कल गैप अप ओपन होता है तो। मैक्सिमम चांसेस है कि कल मार्केट गैप अप ओपनिंग ही दे, या फ्लैट नोट ओपन भी अगर होता है तो हम देखेंगे कि क्या मार्केट इस वाले लेवल का ब्रेकआउट देता है या नहीं देता है, तो उसके हिसाब से वहाँ पे प्लानिंग करेंगे, कोई भी जल्दबाजी वहाँ पे नहीं करेंगे। मैं आपको समय समय पे अपडेट करते रहता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे क्या सिनेरियो बन रहा है मार्केट का वो भी थोड़ा सा दिखा देता हूँ। पहले मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ ताकि आपको कोई भी परेशानी वहाँ पे ना हो कि मार्केट में क्या सिनेरियो हमारा पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे बनता है। मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको और बढ़िया तरीके से मैं समझा सकूँ, ठीक है सर। अब यहाँ पे देखिए सर, यहाँ पे मेरा bank nifty का जो चार्ट है वो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे मैंने यहाँ पर सेट किया हुआ है। अब इस पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर मैं देखूँ तो मार्केट कहीं ना कहीं आज एक ट्रेंड लाइन को फॉलो करता हुआ मुझे नजर आ रहा है, मतलब एक ट्रेंड अप ट्रेंड है मार्केट में, ठीक है। तो हो सकता है कल मार्केट इस ट्रेंड को कंटिन्यू करे, है ना। गैप अप ओपन होने के बाद में भी थोड़ा सा अगर नीचे आता है रिट्रेसमेंट के लिए तो यहाँ से बाउंस बैक होकर मार्केट फिर से ऊपर जा सकता है। तो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। तो मैं नीचे की साइड में कब सोचूंगा, जब मेरा अड़तालीस हज़ार पचास का लेवल नीचे की साइड में टूटता है तो मैं नीचे की साइड में वहाँ पे सोच सकता हूँ। अदरवाइज़ मुझे सेलिंग के बारे में एग्रेसिव तब तक नहीं होना है जब तक मेरा अड़तालीस हज़ार पचास का लेवल जो है, ये अड़तालीस हज़ार पचास का लेवल मुझे जब तक ब्रेक नहीं होता तब तक मैं नीचे की साइड में एग्रेसिव सेलिंग वहाँ पे सेलिंग के बारे में वहाँ पे बिल्कुल नहीं सोचूंगा, ठीक है। क्योंकि पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर देखा जाए तो मार्केट यहाँ पे एक ट्रेंड को फॉलो कर रहा है, एक अप ट्रेंड, तो हो सकता है कल मार्केट एक कंटिन्यूसली अपने ट्रेंड को फॉलो करे पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे। अब थोड़ा सा डे टाइम फ्रेम पे भी समझ लेते हैं कि मार्केट में डे टाइम फ्रेम पे हो क्या रहा है। तो इसको पहले क्लियर कर देता हूँ ताकि डे टाइम फ्रेम पे भी मैं आपको एक क्लियर तरीके से वहाँ पे समझा सकूँ। अगर थोड़ा सा आप लॉजिक लगाए तो डे टाइम फ्रेम पे भी ऑब्वियसली एक बुलिश कैंडल बना होगा। मैं इसको सेट कर लेता हूँ डे टाइम फ्रेम पे। तो ये देखिए, ये है आपका डे टाइम फ्रेम का चार्ट।
इसको मैं थोड़ा सेट कर लेता हूँ। ओके, तो डे टाइम फ्रेम पे देखिए, डे टाइम फ्रेम पे क्या बना है, यहाँ पे एक सुपर बुलिश कैंडल यहाँ पे मुझे देखने को मिला है और बुलिश कैंडल है मतलब कहीं ना कहीं मार्केट में बाइंग प्रेशर जो है वो बहुत ज़्यादा है। और एक बात और बता दूं कि यहाँ पे अगर पीछे से थोड़ा सा देखें हम मार्केट में, तो मार्केट में पीछे से भी एक ट्रेंड लाइन फॉलो होती आ रही है, मतलब मार्केट का जो ट्रेंड है एक बुलिश ट्रेंड मुझे नज़र आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो मार्केट हो सकता है कल भी इस ट्रेंड लाइन की रिस्पेक्ट करे और कल भी अपना एक जो ट्रेंड है वो कंटिन्यू करने की कोशिश करे। मैं डे टाइम फ्रेम पे भी कब तक सेलिंग के बारे में नहीं सोचूंगा, एग्रेसिव सेलिंग के बारे में नहीं सोचूंगा, जब तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके नीचे कोई ग्रीन कैंडल की सॉरी कोई रेड कैंडल वहाँ पे क्लोज ना कर दे, तब तक मैं नीचे की साइड में वहाँ पे एग्रेसिव सेलिंग के बारे में नहीं सोचूंगा मार्केट में। वो लेवल आप देख सकते हैं, ये वाला अड़तालीस हज़ार पचास का लेवल, सॉरी एक मिनट, ये जो लेवल है ना आपको यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये लेवल सैंतालीस हज़ार सात सौ नब्बे का लेवल यहाँ पे निकल कर आता है। तो इस लेवल के नीचे अगर कोई रेड कैंडल क्लोजिंग देता है तब मार्केट में हम मान के चल सकते हैं कि अभी मार्केट का जो अप ट्रेंड है वो ख़त्म हो चुका है और अब मार्केट जो है नीचे की साइड में एक एग्रेसिव सेलिंग वहाँ पे दिखा सकता है। लेकिन फिलहाल ऐसी कोई व्यू या फिलहाल ऐसा कोई सिनेरियो वहाँ पे नहीं बन रहा है, तो मैं वहाँ पे एग्रेसिव सेलिंग से थोड़ा सा दूर ही रहूँगा। तो इसको थोड़ा मैं क्लियर कर देता हूँ। तो डे टाइम फ्रेम पे भी आप थोड़ा सा समझ लेना कि मार्केट में जो कैंडल बना है वो सुपर बुलिश कैंडल यहाँ पे बना है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, है ना, ये वाला कैंडल तो और एक ट्रेंड लाइन को भी फॉलो कर रहा है, तो इस ट्रेंड का रिस्पेक्ट करते हुए मार्केट कंटिन्यू कर सकता है। सो थोड़ा सा अवेयर रहना पड़ेगा कल के मार्केट में भी। और कल भी हम छोटी क्वांटिटी में ट्रेड करेंगे, क्वांटिटी कभी भी हम बड़ी नहीं करेंगे। कब तक क्वांटिटी एग्रेसिव बाइंग में बड़ी नहीं करेंगे? जब तक हमें 49,000 का ब्रेकआउट नहीं मिल जाता मार्केट में, तब हम एग्रेसिव बाइंग की तरफ चल सकते हैं। और एग्रेसिव सेलिंग की तरफ कब चलेंगे अब हम? जब हमें इस वाले 47,600 का नीचे की साइड में ब्रेकडाउन मिल जाए या ब्रेकआउट मिल जाए, तब हम एग्रेसिव सेलिंग की तरफ वहाँ पे चल सकते हैं। मान के चल सकते हैं कि अभी वहाँ पे सुपर ट्रेंड मतलब जो बुलिश ट्रेंड था मार्केट का वो खत्म हो जाएगा इस लेवल के नीचे। तो होप गाइस आप लोगों को समझ में आया होगा ओवरऑल सिनेरियो आपको क्या ध्यान में रखना है। आपको तीन लेवल्स ध्यान में रखने हैं। आपको कौन सा level as a support as a resistance काम करेगा कल के मार्केट के ओपनिंग पे डिपेंड करेगा। कल मैक्सिमम चांसेस है कि कल मार्केट में ओपनिंग जो है वो गैप अप ओपनिंग में हमें मिले या फ्लैट नोट ओपनिंग मिले, फिर भी वो दो लेवल मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। और अगर कल मार्केट डे हाई के ऊपर ओपनिंग हमें देता है तो मुझे मार्केट में बियरिशनेस व्यू बना के नहीं चलना है, मतलब बियरिश व्यू वहाँ पे बना के बिल्कुल मुझे नहीं चलना है, मैं मार्केट के ट्रेंड के साथ वहाँ पे चलते जाऊँगा। So thank you so much guys, आप लोगों को समझ में आया होगा, एनालिसिस अगर अच्छा लगा होगा, ये कल के मार्केट में आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगा। लेवल्स डे टाइम फ्रेम पे मार्केट का क्या सिनेरियो है, डे टाइम फ्रेम पे क्या कैंडल्स बनाए और उसके बाद पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे मार्केट में क्या ट्रेंडिंग वहाँ पे चल रहा है वो भी आपके लिए कल के मार्केट में बहुत हेल्पफुल साबित होगा। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि live updates, live trading, live commitment मैं यहाँ पे करते रहता हूँ और अमेजिंग थर्टी थ्री ई एम ए जैसे कंसेप्ट मैं आपके लिए लेकर आता हूँ। So thank you so much, जय श्री राम।